robert kiyosaki कहते हैं ये करेंसी नोट मात्र एक पीस ऑफ पेपर है, just like a toilet paper, और ये कागज का टुकड़ा आपको गुलाम बनाए जा रहा है, इसलिए कभी भी इसके लिए काम मत करो, बल्कि इससे काम करवाना सीखो। अब robert kiyosaki के इस कोट को मैंने सुना और सोचा कि यार हमारी typical Indian middle class family में तो पैसों को, कैश को इतनी इज्जत दी जाती है और हमारे मम्मी पापा ने इतनी मेहनत सिर्फ इसलिए करी ताकि वो बहुत सारा पैसा कमा पाए, और फॉर्चुनेटली उन्होंने हमारे लिए जो कुछ भी किया वो मोर देन इनफ था। पर फिर भी एक अच्छी जॉब होने के बावजूद, हर एक पैसे का हिसाब रखने के बावजूद आखिर हम और हमारी जनरेशन अमीर क्यों नहीं बन पाई? robert kiyosaki अपनी एक फेमस किताब में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन बताते हैं। वो बोलते हैं कि उनके दो पिता थे, एक अमीर और एक गरीब। उनके जो गरीब फादर थे वो हमेशा सैलरी पर फोकस करते थे, जबकि उनके जो अमीर फादर थे वो हमेशा assets बिल्डिंग पर फोकस करते थे, और केवल सैलरी के भरोसे जीने वाले उनके गरीब फादर हमेशा गरीब ही रह गए, और एसेट बिल्डिंग की वजह से उनके अमीर फादर इतने अमीर बन गए कि पैसा उनके लिए काम करने लगा। अब मैं किस किताब की बात कर रहा हूँ, I am sure आप सबको पता ही होगा, तो COMMENT करके जरूर बताएं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दस ऐसे सेफ assets बताने वाला हूँ जो आपको गरीब होने से बचाएंगे और आपके लिए पैसा कमा के भी देंगे, ताकि जो गलती आज तक हमारे पेरेंट्स करते आए हैं और हम भी शायद कर ही रहे हैं उसे हम सुधार सकें। एंड बिलीव मी, इनमें से कुछ assets तो ऐसे हैं जिनके बारे में किसी ने आज तक आपको बताया भी नहीं होगा। पर उससे पहले जानते हैं कि जो हमारे पेरेंट्स थे उनकी सबसे बड़ी गलती क्या थी, वो थी बैंक्स। जी हाँ, दरअसल हमारे पेरेंट्स ने और उनके भी पेरेंट्स ने एक ही चीज सीखी कि मेहनत करो, पैसा कमाओ, अपनी जरूरतें पूरी करो और जो कुछ भी बचे वो बैंक में जाकर डाल दो। यानी मेहनत खुद करो, पसीना आपने बहाया और पैसा बैंक्स को दे दो। दरअसल बैंक्स को हम सेफ एंड सिक्योर प्लेस समझते हैं और ये एक्सपेक्ट करते हैं कि बैंक से मिलने वाला इंटरेस्ट से हमारा पैसा बढ़ जाएगा, जो कि बिल्कुल गलत है। दरअसल बैंक्स में रखा आपका पैसा सेफ नहीं है। वो तीन से चार परसेंट वाला इंटरेस्ट रेट आपको आने वाली महंगाई से नहीं बचा सकता। हर साल इन्फ्लेशन आठ से दस परसेंट से बढ़ता है और बैंक्स कितना देता है, चार परसेंट। यानी अगर आज एक चीज सौ रुपए की मिल रही है तो नेक्स्ट ईयर उसकी वैल्यू एक सौ आठ रुपए हो जाएगी, पर आपके बैंक में रखे सौ रुपए सिर्फ एक सौ चार ही होंगे। यानी पैसा बढ़ेगा तो सही, पर अब क्या आप उससे वो चीज खरीद सकते हो? नहीं। और हाँ, जहां तक बात हो रही है सेफ्टी की, तो कैसा लगेगा कि अगर आपको मैं कहूँ कि आपके बैंक अकाउंट में जो पैसा शो हो रहा है वो सिर्फ एक नंबर है, असल में आपके बैंक में पैसा उतना पड़ा ही नहीं है। आपके डाले हुए पैसों को बैंक आगे उधार पे दे देता है और उससे चौदह से पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट अर्न करता है और आपको कितना देता है, चार परसेंट। यानी वो पैसा हमेशा सिस्टम में ही घूमता रहता है और अगर गलती से किसी बड़े डेट होल्डर ने डिफॉल्ट कर दिया तो आपको क्या मिलेगा, ठेंगा। तो अब आप सोचो बैंक में सारा पैसा रखना सही है क्या? मेरे हिसाब से बैंक में सिर्फ वो पैसा रखना चाहिए जो इमरजेंसी सिचुएशन के लिए या इंस्टेंट कैश के लिए जरूरी हो, और बाकी पैसा आपको लगाना चाहिए इन दस अमेजिंग assets को बिल्ड करने में। तो आइए जानते हैं एक एक करके इन सारे assets को।
Asset number one, land. अब आखिर बैंक नहीं तो पैसा कहाँ पर डाले, जमीन में? जी हाँ बिल्कुल। Invest in land. Land and real estate investment एक ऐसा सोर्स है जो आपको जल्द से जल्द फाइनेंशियली फ्री बनाने में काम आता है। अब सभी रिच लोगों का एग्जाम्पल देख लो, एक बिजनेस के साथ साथ उनके पास कोई ना कोई रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट जरूर होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करने से आपको बहुत सारे फायदे मिलते हैं, जैसे कि टैक्स बेनिफिट, आप डेप्रिसिएशन और लोन्स के इंटरेस्ट पेमेंट की डिडक्शन ले सकते हो। प्लस में लैंड ओन करने से आपको कैपिटल एप्रिसिएशन भी मिलता है और सबसे बड़ी चीज, बढ़ती इन्फ्लेशन के साथ आपके लैंड की वैल्यू भी बढ़ती है, तो इन्फ्लेशन की तो चिंता ही नहीं है। और तो और बाकी लोन्स के कंपैरिजन में आपको होम लोन्स भी बहुत आसानी से मिल जाता है, जिससे आप ओ पी एम यानी अदर्स पीपल मनी का यूज करके अपने लिए एक पैसिव इनकम सोर्स बना सकते हो, जिससे आपको कंटिन्यूअस कैश आता रहेगा। इंडिया में टाटा और अडानी अपने बिजनेस के साथ साथ रियल एस्टेट में भी इन्वेस्ट करते हैं और अभी रिसेंटली आपने सुना होगा बहुत से लोगों ने यू पी के अयोध्या में लैंड परचेस किए हैं, क्योंकि लैंड लिटरली बैठे बैठाए आपको अमीर बना सकता है। पर एक सबसे बड़ा सवाल आता है कि लैंड में तो बहुत पैसा लगता है और हमारे पास तो पैसा है नहीं, तो आपके लिए आता है एसेट नंबर टू, रीट्स यानी कि रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। ये एक म्यूचुअल फंड की तरह काम करता है। इसमें ये ट्रस्ट या फिर कंपनी कमर्शियल प्रॉपर्टीज जैसे मॉल्स, होटल्स, शॉप्स या फिर रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट जैसे अपार्टमेंट्स, हॉस्टल, इन सभी जगहों पर अपना पैसा इन्वेस्ट करती है। अब रीट्स में इन्वेस्ट करने से आपको तीन फायदे मिलते हैं। नंबर वन, इसमें आप मात्र पाँच सौ रुपए से भी शुरुआत कर सकते हो, तो आपको ज्यादा अमाउंट की जरूरत नहीं होती। नंबर टू, अब ये कंपनी जिन जिन जगहों पर पैसा लगाती है जैसे मॉल्स में या फिर होटल्स में, जो कि कमर्शियल प्रॉपर्टीज होती है, तो वहां से इनको हर महीने रेंट आता है। तो ये कंपनी अपने इन्वेस्टर को जितना भी टोटल रेंटल इनकम होती है उसका नब्बे परसेंट डिविडेंड के रूप में दे देती है, यानी कि डिविडेंड आपके बैंक अकाउंट में हमेशा क्रेडिट होता रहता है। नंबर थ्री, रेंटल इनकम तो हमें रेगुलर मिलती ही रहती है, साथ ही साथ ये कंपनी जिन प्रॉपर्टीज को खरीदती है उनका प्राइस भी समय के साथ बढ़ता चला जाता है और फ्यूचर में लैंड की प्राइस बढ़ जाने से आपको कैपिटल एप्रिसिएशन का भी फायदा मिलता है। तो अगर आपके पास लाखों करोड़ों नहीं है रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करने के लिए, तो रीट्स आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो अभी तक अगर आपको ये दो assets पसंद आए हैं तो वीडियो को LIKE करना ना भूलें। अब चलते हैं एसेट नंबर थ्री पे, लाइसेंसिंग। लाइसेंसिंग का मतलब है एक ऐसा एग्रीमेंट जिसमें आपके द्वारा बनाया गया कोई भी डिजाइन, आर्ट, टेक्नोलॉजी या फिर प्रोडक्ट आप किसी दूसरे को दे देते हो और बदले में उसकी सेल्स का कुछ परसेंटेज कमीशन अर्न करते हो। जैसे कि मई दो हज़ार अठारह में नेस्ले और स्टारबक्स ने सेवन पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर्स की एक डील करी, जिसमें नेस्ले ने सेवन पॉइंट फाइव बिलियन dollar के कैश के बदले में स्टारबक्स से उसके एक्सक्लूसिव राइट्स खरीदे ताकि वो स्टारबक्स के प्रोडक्ट जैसे कि कॉफी और टी बीन्स को वर्ल्ड वाइड बेच सके और इसके बदले में स्टारबक्स को टोटल सेल्स का भी कुछ कमीशन मिलेगा, यानी कि साढ़े सात बिलियन तो सही, साथ में कुछ कमीशन भी। ठीक इसी तरह माइक्रोसॉफ्ट हर कंप्यूटर कंपनी के साथ लाइसेंस एग्रीमेंट करता है क्योंकि विंडोज सॉफ्टवेयर ही उनका है, जिससे उन्हें डील का तो पैसा मिलता ही है, साथ में हर सेल्स पर रॉयल्टी भी मिलती है। अब ये तो बड़ी बड़ी कंपनीज की बात हो गई, पर आप अपने आप कोई ऐसा आर्ट या कोई ऐसा प्रोडक्ट बना सकते हो। जैसे स्टीफन की नाम के एक आदमी ने माइकल जॉर्डन का एक वॉल बॉल बनाया था और एक कंपनी को बेचा, जिससे उन्हें दस सालों तक हर साल सत्तर लाख रुपए मिले। और मजे की बात तो यह है कि इस डिजाइन को बनाने में उन्होंने सिर्फ बीस से तीस डॉलर ही खर्च किए थे। तो अगर आप भी कुछ ऐसा प्रोडक्ट या डिजाइन बना सकते हो तो आप भी लाइसेंसिंग के थ्रू उससे लाखों रुपए कमा सकते हो। अब आता है asset number four, flip products online या फिर ऑनलाइन रीसेलिंग। तो बेसिकली इसके अंदर आपको कोई भी प्रोडक्ट जैसे कि क्लोथ, एक्सेसरीज, इलेक्ट्रॉनिक्स सस्ते दामों पर खरीद कर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जैसे कि मीशो, अमेजोन, फ्लिपकार्ट पर महंगे में सेल करना है। एग्जाम्पल के लिए मान लो आपके आसपास कोई फ्ली मार्केट है जहां काफी सस्ते में लेडीज क्लोथ्स मिलते हैं, तो आपको वहां से परचेज करना है और फिर इन प्लेटफॉर्म पर एक प्रोफाइल बनानी है जिससे आप उन कपड़ों को वहां पर लिस्ट कर सकते हो। और जब आप कैटलॉग तैयार करोगे तो प्रोडक्ट को लिस्ट करते समय उनकी ओरिजिनल प्राइस से बीस से तीस परसेंट ऊपर लिस्ट करना है। यानी अगर आपने तीन सौ रुपए का एक कुर्ता लिया है तो आप उसका प्राइस चार सौ से पाँच सौ रुपए रख सकते हो। और मीशो और अमेजोन जैसी वेबसाइट पर अपना प्रोडक्ट लिस्ट करके आप उस तीन सौ रुपए के कुर्ते को दो सौ रुपए के प्रॉफिट पर सेल कर सकते हो। और इसमें आपको कोई डिलीवरी की टेंशन नहीं लेनी पड़ती क्योंकि वो काम अमेजोन और बाकी वेबसाइट कर लेती हैं। ठीक इसी तरह आप लॉकेट्स, ब्रेसलेट जैसी कई एक्सेसरीज को भी बेस्ट रेट पर परचेस करके ऑनलाइन फ्लिप सेल कर सकते हो और उन लोगों तक पहुंचा सकते हो जो इस तरह के प्रोडक्ट को पसंद करते हैं। अब आता है एसेट नंबर फाइव, इक्विपमेंट्स। अगर हमारे पास कोई इक्विपमेंट है, कोई ऐसी चीज जो दूसरों के काम आसान कर सके, उसे रेंट पर देकर आप अपने लिए एक पैसिव इनकम सोर्स बिल्ड कर सकते हो। जैसे कि एक्स्ट्रा कार या फिर बाइक या फिर कोई डी एस एल आर camera जिसे आप यूज नहीं करते, या फिर कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो पड़ा पड़ा खाली धूल खा रहा है, उसे किसी क्लब या इंस्टीट्यूट में देकर मंथली रेंट रिसीव कर सकते हो। कार और बाइक जैसी चीजों को आप ओला और उबर प्लेटफॉर्म के जरिए रेंट आउट कर सकते हो और मंथली एक अच्छा खासा अमाउंट अर्न भी कर सकते हो, वो भी बिना कुछ किए। अब आता है asset number six, digital assets. आजकल डिजिटल प्रोडक्ट्स, डिजिटल वर्ल्ड का जमाना है। हर कोई अपने मोबाइल और अपने कंप्यूटर स्क्रीन से चिपका रहता है। ऐसे में डिजिटल assets जैसे कि documents, audio books, videos, courses, apps और वेबसाइट आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। देखो यार, पहले के जमाने में लोगों के पास इतना एक्सेस नहीं होता था और उन्हें इतना इंटरेस्ट भी नहीं था, पर आज की डेट में हर कोई डिजिटल प्रोडक्ट्स को, कोर्सेज को कंज्यूम भी करता है और उसे क्रिएट करने का दम भी रखता है। इससे फायदा ये होता है कि एक बार डिजिटल प्रोडक्ट क्रिएट करके या कोई कोर्स क्रिएट करके आप उसे बार बार कई लोगों को सेल कर सकते हो। जैसे कि यूडेमी, अपग्रेड, इन सभी वेबसाइट पर इन्होंने कोर्स अपलोड कर दिया है और कोई चाहे तो बार बार इन कोर्स को खरीद कर देख सकता है। यानी इसमें कॉस्ट ऑफ रिप्रोडक्शन बिल्कुल जीरो हो जाता है। इसलिए जैक मा ने एक बार कहा था कि वॉलमार्ट को ज्यादा प्रोडक्ट्स बेचने के लिए ज्यादा स्टोर्स खोलने होंगे जिसमें उन्हें बहुत टाइम लग जाएगा, पर मुझे सिर्फ दो सर्वर सेट करने होंगे और मैं वॉलमार्ट से दुगनी सेल कर दूंगा। So go digital. Asset number seven, build a YouTube channel. आज की डेट में मोस्ट डिमांडिंग और मोस्ट पॉपुलर एसेट है आपका कंटेंट, और कंटेंट से पैसा कमाने के लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है यूट्यूब। और यूट्यूब के जरिए आप अपने लिए एक पैसिव इनकम सोर्स तो बिल्ड कर ही सकते हो जिसमें आपको मजा भी आएगा, पॉपुलैरिटी भी मिलेगी और साथ ही फाइनेंशियल फ्रीडम भी मिलेगी। एक यूट्यूब चैनल किसी भी चीज का हो सकता है, कॉमेडी हो, entertainment, lifestyle, food, travel, motivation, financial, vlogs, education etcetera. आज के डेट में अगर आपके पास टैलेंट है, एडिटिंग और राइटिंग की स्किल्स है, तो आप अपने टैलेंट को शोकेस करके यूट्यूब से एक सस्टेनेबल पैसिव इनकम सोर्स बना सकते हो। यूट्यूब से आप दो तरह से पैसे कमा सकते हो। पहला तो एडसेंस, जो हर महीने यूट्यूब आपको देता है अगर आपके चैनल पर ठीक ठाक व्यूज आना स्टार्ट हो जाते हैं, और दूसरा है ब्रांड डील्स और कोलेब्रेशंस, यानी जब आपके चैनल की रीच बढ़ जाएगी तब अच्छे अच्छे ब्रांड्स आपके पास आएंगे और आप उनके प्रोडक्ट को प्रमोट करके एक अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हो और कितना भी कमा सकते हो उसकी कोई लिमिट ही नहीं है। और ये इकलौता ऐसा एसेट है जिसने इंडिया में सच में बहुत से लोगों को करोड़पति बनाया है, क्योंकि अच्छी अच्छी जॉब में भी लोग इतना नहीं कमा पाते जितना आजकल यूट्यूबर्स कमा रहे हैं। अब आता है एसेट नंबर एट, कमोडिटीज। देखो यार, कई बार ना लाइफ में ऐसी सिचुएशन आ जाती है जब हमें लगता है कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता। जिंदा रहने के लिए, अच्छी लाइफस्टाइल जीने के लिए हमें कमोडिटीज की भी जरूरत होती है। जैसे कोविड वाले टाइम का एग्जाम्पल ही देख लो, लोगों ने सौ सौ रुपए देकर भी सैनिटाइजर और मास्क खरीदे, दो सौ रुपए किलो टमाटर भी खरीदे। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं कमोडिटीज की वैल्यू कैश से ज्यादा है और रिच लोग इस बात को भली भांति समझते हैं, इसलिए वो गोल्ड, स्टील, ऑयल जैसे कमोडिटीज में खूब पैसा इन्वेस्ट करते हैं। robert kiyosaki खुद भी कमोडिटीज को ज्यादा प्रेफर करते हैं as compare to cash. Gold इन सब में एक ऐसी प्रेशियस कमोडिटी है जो आपकी लाइफ को बहुत हद तक आसान बना सकती है, इसलिए करंट सिनेरियो में बाकी चीजों के साथ साथ कमोडिटीज में इन्वेस्ट करना आपका सबसे बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। अब आता है asset number nine, affiliate marketing. अगर आप मार्केटिंग में अच्छे हो पर आपके पास आपका खुद का कोई प्रोडक्ट नहीं है तो आप पहले दूसरी कंपनीज और दूसरे प्रोडक्ट के लिए मार्केटिंग कर सकते हो और बदले में एक फीस चार्ज कर सकते हो। अब जैसे मान लो आपको स्टॉक्स या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तो आपके पास एक डीमेट अकाउंट होना चाहिए। अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फर्स्ट COMMENT में जाओगे तो आपको एक डीमेट अकाउंट ओपन करने का लिंक मिलेगा जो आपके लिए तो बिल्कुल फ्री है, इसमें आपको कोई पैसा या कमीशन नहीं देना। और अगर आप मेरे इस लिंक से जाकर डीमेट अकाउंट ओपन करते हो तो बदले में मुझे कुछ एफिलिएट इनकम होगी। तो इस तरह अगर आपके पास भी ऑडियंस इकट्ठा हो जाती है तो आप भी एफिलिएट इनकम के थ्रू ठीक ठाक सा पैसा बना सकते हो। अब आता है asset number ten, index fund. At last और मेरा फेवरेट इंडेक्स फंड। अपनी वेल्थ को इंक्रीज करने के लिए हर इंसान चाहता है कि वो देश की बेस्ट से बेस्ट कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करे और वहीं पर आता है इंडेक्स फंड, जिसमें देश की टॉप पचास कंपनी लिस्टेड होती है। और रिच माइंडसेट वाले लोग इस बात को अच्छे से जानते हैं कि अपने काम के साथ साथ अगर कोई चीज हमें अमीर बना सकती है तो वह है अदर्स पीपल टाइम, यानी पैसा आपका पर मेहनत दूसरों की और मुनाफा भी आपका। मिस्टर कुकरेजा इस बात को बहुत ही जल्दी समझ गए थे कि जॉब के साथ साथ अगर इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट किया जाए तो एक लंबे टाइम के बाद अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, पर उन्हें ये भरोसा नहीं था कि ये इन्वेस्टमेंट बढ़ती इन्फ्लेशन को बीट भी कर पाएगा या फिर नहीं। तो पहले कुछ टाइम तक उन्होंने छह हजार रुपए महीना एस I P के थ्रू इन्वेस्ट करना शुरू किया और उन्होंने पाया कि इस इन्वेस्टमेंट पर तो उन्हें तेरह परसेंट तक का रिटर्न मिल रहा है, जो इन्फ्लेशन को आराम से बीट कर सकते थे। इसलिए अब उन्होंने बैंक में लिमिटेड पैसा रखते हुए महीने के पंद्रह हजार रुपए इन्वेस्ट करना शुरू किया। तो अगर मिस्टर कुकरेजा सिर्फ पंद्रह हजार की एस I P बीस सालों के लिए करते हैं जहां उन्हें तेरह परसेंट का रिटर्न मिलता है, तो आप देख सकते हो कि उनकी वेल्थ बीस साल बाद एक करोड़ इकहत्तर लाख बयासी हजार सात सौ सत्तासी रुपए हो जाएगी। बट यहाँ पर कई सवाल आते हैं कि कौन सा इंडेक्स फंड चूज किया जाए, हमसे कोई गलती ना हो जाए और किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए एस I P शुरू करते समय। और अगर आपके भी यही सारे सवाल हैं तो ये राइट वाला वीडियो देखना ना भूलें। इसमें मैंने अच्छे से बताया कि आपको कैसे फंड चूज करना है और अपनी एस I P शुरू करने से पहले इस वीडियो को जरूर देख लें। इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।